हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Renuka Home kitchen में। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए एक नई रेसिपी जिसका नाम है Rumpum Noodles. ये नेपाली नूडल्स है, ये खाने में बहुत ही मज़ेदार होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी रेसिपी। इसे बनाने के लिए गैस पे एक कढ़ाई रखी है और उसमें Oil डाला है। Oil जब गर्म हो जाएगा तब हम इसमें हरी मिर्च और प्याज डालेंगे। एक बार आपने ये नूडल्स खा लिए तो ये आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएंगे, मैगी से भी ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। रमपम के पैकेट इस प्रकार से होते हैं। इन्हें हम कैंची की मदद से काट लेंगे और नूडल्स को प्लेट में निकाल लेंगे। इसके अंदर से एक ऐसा पाउच निकलता है जिसमें मसाला होता है और साथ में Oil भी होता है। यहाँ हमने चार पैकेट के करीब नूडल्स लिया हुआ है और सभी का मसाला और Oil निकाल लिया है। इधर हमारा प्याज भी फ्राई हो गया है। अब ये नूडल्स हम इस कढ़ाई में डालेंगे। यहाँ हमने लहसुन और लाल मिर्च का पेस्ट डाला है। स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे और साथ ही इसमें पानी डालकर इसे हम बॉयल कर लेंगे। इसमें एक्स्ट्रा कुछ भी डालने की आवश्यकता नहीं है। इसी मसाले से ये बहुत ही ज़्यादा Tasty noodles बनकर तैयार होते हैं। अगर आप चाहें तो इस नूडल्स को ऐसे ही मसाला मिक्स करके खा सकते हैं। इसे बॉईल करने की भी आवश्यकता नहीं है। ये भेल की तरह बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी लगता है। नूडल्स हमारे बनके तैयार हो गए हैं। इन्हें हम एक प्लेट में निकाल रहे हैं और हरी धनिया धनिया से गार्निश करेंगे। आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स पर बताएं और अपने अनुभव Renuka Home kitchen के साथ ज़रूर शेयर करें। ऐसी ही और भी रेसिपी देखने के लिए आप हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करें। हमारा ये वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।